बिसमिल्लाइरुख्मान रहिम आज मैं आपको मकनी कड़ाई की रेसीब बहुत बहुत लाजवाब तो बहुत असान रेसीब है बहुत लजीज एक किलो चिकन मैंने धोने के बाद जाड के रखा हैं हमें छनी में जाड के रखते हूं पारी निकल जाए तो हम इसको जब फ्र और 200 गिना में ने ओईल लिया है और गीम घीम घीमे बनाए तो बहुत मज़े का बनता है इस फराई हो चुका है आप देख सकते कैसा कलर हो गया है इसका हमें इसा चाहिए चिकन फुल फ्लेम में हमने फ्राई किया था और एक चमच लस्तन एक चमच अधरग यह बस हमने फ्र 30 आएं जाए तेश्पूं लार्मिरच 1 थेश्पून उड़े ती मने ग 그래도 टिस्पूव टीश्पूव और शचीश्पून ने फानिव नहीं है तने श्ररेप में वट इख चलू कर्द Самय भूब ने डे तो तामाटा का बस पेस्टी जाता है जो अदर मेने मसाले डालने के बास फोरण ढ़ेकि बाद मैंने यह बास दाला हैं और इस वाग जाना था और लेकि मैंने बाद में डाला है अच्छी तरह मिस करेंगे और हिलाएंगे और इसके हम लो फिलेम में पकाएंगे 20 मिन के लिए अगर आपको में रेसे भी अच्छी लगती है आप लाइक सब्सक्राइब करें लाइक सब्सक्राइब नहीं करना चाहते तो दूआ में तो या रखा करें लाजमी दूआ में या रखा करें आपकी दूआ चाहिए तो त्विस मिन बाद हमने ढ़कन हटाया है और बस हम इसको करेंगे ड्राय सारा फूल फिलेम कर दिया है इस टमाटा का बहुत पानी निकल आए और धाई का पानी होता है जब चिकन पकता है हर गोष पानी छोड़ता है अपना तो बस हम ड्राय करना कुछ भी नी बहुत लजीज बहुत हम को मखनी बता रहे हैं यह कड्राय मेकनी एक होती है मकनी जो देख्ची में haarडी मंकनी होती है और एक मकनी इसे बंख्यो सिप दो त्यूं पैसी जाते हैं और देशी घी जाता है इसके अन्दर अगर आपको वह मखनी खानिए तो आप मुझे कमिंट बॉक्स में लिखें कमिंट में बताया और वैसे भी में बनाओंगी तो इसके बहुत बहुत खराब हो रहा था तो इसलिए हमने ढग के इसको ड्राय किया है तो बस हमें ड्राय करना है ख्याल भी रखिएगा बीच में हमारा यह मसाला जले नहीं बहु दुमता हमारा देखें तयार है भी और भुनाई होगी इस वक्त आप नमक चेक कर सकते हैं इस स्पाइसी कर देखें ख्याल रखिएगा टीस्पून छोटे वाले डालिएगा बहुत जादे स्पाइसी नहीं चाहते आपने जादे स्पाइसी डाल दिए भर भर के तो आपको को मकनी मकनी नहीं रहेगी तो यह कुछ और ही बन जाएगा तो इस सारे ही जाएगे थोड़े थोड़े से जाएंगे यह कंपलिट देखे हमारा बुन चुका है हमें बुना था कंपलिट भूना है सारा ये बिल्कुल तयार है अब हम इसमें डाल रहे है आदा पाओ किरीम किलो चिकन में अद्गा पाउ देखे इसमें एक पाउभी करीम जाती है आपकी पसंद के पर एक पाउभी टाल सकते हैं और करीम करिब करेंगे चाहते हैं इसके किरीब मखण आप अपनी मझ्य डाल सकते हैं लेकिन कम से कम आदा-पाउ किरीब जा सकती है इसके अधा जादा एक पाउ तो बस हमने ये डाली है यह मखनी है तो जहरे किरीब मखन तो लाजमी जाएगा और एक मखनी ऐसे बनती है जिसमें देशी घी जाता है दो तीन ऑन पा तो यह बस यह तैयार है यह हमारा एंड में सब कुछ गया है बटर डालके से पांच मिंड में पांच मिले लोफ लेमे रखेंगे बटर हमारा बिगल जाए और बिल्कुल तैयार रेडी आप बना इंशालला आपको बहुत पसंद आएगे और आपकी बहुत उंदा बहुत कुछ बाद करına सा-धामारी मिर्ची नहीं जाती रही होती है कुछ बास रेस्ट्रून में कटीवी भी हरी मिर्ची होती है तो बास आपक conveय करता है आप-को इसे पर्सदे till का हम दम इसूए लगाए करे जएमक्री मिर्ची में आ जाए बिसमLS यसे थे लोगान लाएग हम अ अच्छा सा फिलेवर हमारे मखनी में आ चुका है बिल्कुत तयार रेडी है आप बनाए इंशाला आपके बोची बनेगी और हम आपसे जाज़ा चाहते हैं अपना बहुत जादा ख्यारा कियेगा अल्ला हफीज झाला हम आपके बनापके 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 ब